तो मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं comics pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, राधा कॉमिक्स में Bauna jasoos के इस शानदार कॉमिक्स को शुरू करते हैं, जिसका नाम है Bauna jasoos aur robino ka chakravyuh। तो आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ जो कि कुछ इस तरह का है। तो चलिए इसकी शानदार स्टोरी को हम शुरू करते हैं। लाकड़ा वो नाम जो शहर में दहशत का पर्याय बन चुका था। तर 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 आ आ। दूसरे देशों से पैसा ले आतंक फैलाना ही था काम उसका। आज लाकड़ा एवं साथी ट्रेन का इंतजार कर रहे थे। जैसे ही ट्रेन आए उसे बम से उड़ा देना। कुछ आ रहा है। कुछ आया जरूर, मगर ट्रेन नहीं, वो ट्रॉली थी। हथियारों से लैस सैनिक थे उस सैनिक थे उसमें। जैसे ही पास आई तो उस पर उस पर पड़ी गोलियां लाकड़ा ग्रुप पर। भून दो एक एक को। अचानक हुई गोलीबारी ने किसी को आह तक भरने का भी मौका ना दिया। लाकड़ा भागा मगर धाएं कई गने एक साथ तन गई उस पर। खबरदार लाकड़ा, ले चलो इसे। अब ये बताएगा कि किसके इशारे पर खून खराबा कर रहा था। रोबिनो लाकड़ा का बॉस तड़प उठा इस खबर पर। क्या लाकड़ा पकड़ा क्या? यस बॉस, और उसे वहां से निकालना बहुत मुश्किल है। नहीं, रेबिनो अपने साथी लाकड़ा के लिए जमीन आसमान एक कर देगा। हाँ, मैं बचाऊंगा लाकड़ा को। अगले दिन लुढ़कते ही चले आ रहे थे वो विशाल लोहे के गोले। भागो, बचाओ। उन्हें रोकने की ना तो किसी में हिम्मत थी और ना ही ताकत। कितने ही उसके नीचे दबकर अपने आखिरी अंजाम तक पहुंच रहे थे। आ, आई, अरे कोई रोको इसे। पुलिस हेडक्वार्टर के सामने आ वो विशाल गोला स्थिर हो गया। फिर निकली एक नाल तोप की भांति। सर, तोप का निशाना था समूचा पुलिस हेडक्वार्टर। और फिर उस आवाज़ ने गुंजा कर रख दिया वातावरण को। अगर 24 घंटे में तुम लोगों ने हमारे साथी लाकड़ा को नहीं छोड़ा तो इस टंकी की भांति उड़ा कर रख देंगे हम पुलिस हेडक्वार्टर को। धड़ाम। असंख्य गनमैन धमाके की आवाज़ सुन दौड़े चले आए। फायर, उड़ा दो इस इस्पाती गोले के चिथड़े चिथड़े। जबरदस्त फायरिंग से चारों दिशाएं कांप उठी। तर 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 तर, टन टन टन। मगर उस चमकते दमकते गोले पर खरोच तक ना उभरी थी। पुलिस हेडक्वार्टर में जैसे सबको सांप सूंघ गया। सर, उस पर फायरिंग का कोई असर नहीं पड़ा। क्या? <laughs> कमिश्नर, उस गोले पर तुम्हारी गनों का तो क्या तोप का भी असर नहीं पड़ेगा। बेहतर इसी में है कि मुझे छोड़ दो।
शटअप, कहीं ऐसा ना हो मेरा क्रोध तेरी जान ले ले लाकड़ा। सिपाहियों, इस पर तब तक कोड़े बरसाते रहो जब तक ये अपने अड्डे का पता ना बता दे। <laughs> चौबीस घंटे तक मैं कोड़ों की मार सहन कर सकता हूँ कमिश्नर, पर यह सोच कि तू कि चौबीस घंटे बाद क्या होगा। तभी दो शख्स घूमे जो परिचय के मोहताज ना थे। होगा वही लकड़ी जो मंजूर खुदा होगा। कमिश्नर साहब नमस्कार। अरे Bauna jasoos बड़े सही वक्त पर आए, एक बहुत बड़ी दुविधा आन पड़ी है। पूरी बात सुन। ओह, क्या मैं लाकड़ा से मिल सकता हूँ अकेले? शीघ्र ही अकेला था वो लाकड़ा के पास, नितांत अकेला। लाकड़ा सुनो, मैं तुम्हें आज़ाद कराने आया हूँ। क्या? विस्मय का सागर भर आया लाकड़ा के नेत्रों में। चीखो मत, आज रात मैं ले जाऊंगा तुझे, मुझे एक मोटी रकम मिली है इस काम के लिए। और बाहर कमिश्नर, हम तुम्हारा निर्णय सुनना चाहते हैं। हमारा निर्णय हम पाँच घंटे बाद सुनाएंगे। कुछ ही मिनटों बाद, हेलो, यहाँ स्थिति अचानक नाजुक हो गई है, हमें एक टैंक की आवश्यकता है। सैनिक छावनी से निकल पड़ा एक टैंक। सूर्य देवता अपनी किरणों की चादर समेटने लगे, रात जमा होने लगी और वक्त के बढ़ने के साथ ही बढ़ने लगी कमिश्नर साहब की चिंता। Bauna jasoos, नहीं, तुम्हारी प्लानिंग फेल हो गई तो? सवाल ही पैदा नहीं होता गुरु की प्लानिंग फेल हो जाए। प्लानिंग के अनुसार तैयारी हो रही थी। प्लानिंग के अनुसार तैयार हो रही थी एक सुरंग। श्रीधर, अब नीचे का काम तुम संभालना और लाकड़ा से निपटना मेरा काम है। अपना ख्याल रखना बच्चों। हर एक घंटे बाद आवाज आती, कमिश्नर छोड़ रहे हो लाकड़ा को, अभी हम लोगों ने निर्णय नहीं लिया। शीघ्र ही सर सुरंग तैयार है तो फिर हम भी तैयार हैं। बढ़ता ही चला गया वो सुरंग के पेट में। हे बजरंग बली, मेरी लाज रख लेना। जबकि Bauna jasoos, अरे ये सब बेहोश कैसे हो गए? किया है इनको स्मा, स्मार्क बम से। सबका ध्यान बाहर गोली की तरफ था, इसलिए वे तुम्हारी तरफ से थोड़ा लापरवाह हो गए थे। अब तुम कहाँ जाओगे? उस गोले के अंदर मेरा बॉस रेबिनो है, उस तक संदेश पहुंचाना है, वो मुझे गोले में बुला लेगा। बेवकूफ़ हो तुम लाकड़ा। क्या मतलब? मतलब ये कि जैसे ही तुम्हें बुलाने के लिए तेरा बॉस गोले का द्वार खोलेगा, पुलिस के छिपे हुए निशानेबाज तेरा और तेरे बॉस का खोपड़ा भून डालेंगे। फिर इस कार को लेकर होटल ब्लू हेवन पहुंच जा, मैं किसी तरह गोले में खबर पहुंचा दूंगा।
शीघ्र ही लाकड़ा कार में था। होटल ब्लू हेवन, मैं भी वहीं आ जाऊंगा घंटे दो घंटे में। Thanks Bauna jasoos. पलक झपकते ही कार भागे जा रही थी। जुम। और Bauna jasoos, चलो अब उस गोले की खबर ली जाए। इधर लोहे के इस गोले में सजी थी पूरी प्रयोगशाला सी। बॉस, क्या लाकड़ा को छोड़ देंगे वो? क्यों नहीं, अगर नहीं छोड़ेंगे तो हम न्यूक्लियर बम से उड़ा देंगे इस पूरी इमारत को। अचानक बॉस टैंक, ओह धोखा। उस विशाल टैंक, उस विशाल गोले के सामने आ डटा वो टैंक। हम दस तक गिनेंगे, अगर तुमने आत्मसमर्पण नहीं किया तो हम टैंक के गोले से तुम्हारे इस इस्पाती गोले को तबाह कर देंगे। एक, दो, तीन, मूर्खता मत कर कर्नल। चार, पाँच, फिर छः, सात, आठ। कर्नल, क्यों अपनी मौत वक्त से पहले बुला रहे हो? कमिश्नर हमारे लाकड़ा को छोड़ने वाला होगा। नौ, दस, फायर। अगले पल उगल दिया एक गोला टैंक ने। धुम। गोला उस इस्पाती गोले से जा टकराया। हुआ एक धमाका, धड़ाम। थर्रा उठी दिशाएं, पर आश्चर्य ग्लोब ज्यों का त्यों पूरी ढिठाई से खड़ा रहा। अरे उस पर तो कोई असर नहीं पड़ा। कर्नल, अब मेरी बारी है। ग्लोब की नाल टैंक की तरफ उठ गई। ग्लोब गोला उगलता उससे पहले ही टन और कड़ाक, एक ही झटके में नाल को गोले से अलग कर दिया। और फिर वो सिकंजा ऑक्टोपस की भांति कस गया ग्लोब पर तथा धरती छोड़ने लगा ग्लोब। गोला किल्ली में फिट था। वो बम श्रीधर के कमाल की कारस्तानी थी। आप फिक्र ना करें कर्नल साहब, उसके विनाश का इंतजाम मैंने कर दिया है। उधर ग्लोब में बॉस हमें सिकंजे में फंसा लिया है उस जासूस के बच्चे ने। लाल बटन दबाओ। उधर लाकड़ा, यही है होटल ब्लू हेवन। लाकड़ा ने धड़कते दिल से कदम रखा होटल में और रह गया दंग। आओ लाकड़ा, देखो हमारी पूरी फौज तुम्हारे इंतजार में बैठी है। लाकड़ा ने एक पल भी ना गवाया बाहर उछलने में। तो ये सब चाल थी Bauna jasoos की। दहाड़ उठा इंस्पेक्टर दाबड़े, भागने मत देना, पकड़ो उसे। मगर तब तक वो बैठ चुका था कार में लाकड़ा और धाएं धाएं जुम। अब तुम लाकड़ा तो क्या उसकी धूल भी नहीं पा सकते।
शीघ्र ही कार के पीछे लगी थी इंस्पेक्टर दावड़े की जीप। फास्ट जुम। उधर बॉस, लाल बटन दबा दिया है मैंने। वेरी गुड, अब देखना करिश्मा। कमिश्नर एवं Bauna jasoos भी दहल गए उस मौत को अपनी तरफ बढ़ते देख। अरे ये शिकंजे पर क्या चढ़ा आ रहा है, लोहे का अजगर है ये तो। अजगर पल प्रतिपल हेलीकॉप्टर की तरफ सरक रहा था। गर्र डवाडोल हो उठा हेलीकॉप्टर। कमिश्नर साहब कूदो। हाँ कूदना ही पड़ेगा, वरना हेलीकॉप्टर के साथ हमारी भी कब्र बन जाएगी। और गाजर मूली की भांति चबाने लगा हेलीकॉप्टर के पहिए। कचर कचर कड़ाक। शीघ्र ही सरसरा रहे थे दोनों के जिस्म हवा में। वो कूद गए कॉप्टर से। अब हरा बटन दबाओ। पल भर में लोहे का विशाल गोला दानव आकृति पैराशूट से लटक रहा था। खट। वो तो बच गए, Bauna jasoos नहीं बचेंगे, सिर्फ दो मिनट और है। टिक टिक टिक। भागी जा रही थी कार लाकड़ा की। अचानक खुशी से नाच उठा वो। बॉस का ग्लोब यान बिल्कुल नीचे ले आया वो अपनी कार ग्लोब के। हे बॉस। टिक टिक। और श्रीधर द्वारा लगाए गए टाइम बम का जैसे ही टाइम पूरा हुआ, धमाके से गुब्बारे की भांति फट गया ग्लोब। धड़ाम। आ और सारा इस्पाती मलबा आकर गिरा लाकड़ा पर। नहीं, टनों वजन के नीचे दबकर रह गई उसकी अंतिम चीख। अगले दिन सुर्खियां अखबार में थी, लाकड़ा और रेबिनो के आतंक का अंत, ग्लोबियान की तबाही, श्रीधर का लगाया बम रंग लाया। दूसरी तरफ गर्व से पीठ थपथपाई जा रही थी उन महान सपूतों की। मुझे गर्व है तुम पर मेरे बच्चों, तुम्हारी वजह से ही एक खतरनाक गैंग अपने मकसद में ना केवल नाकामयाब हुआ बल्कि तबाह भी हो गया। ये तो हमारा फ़र्ज़ था सर। और इसी के साथ ये कहानी भी यहीं समाप्त होती है। तो चलिए इसकी कुछ एडवर्टाइजिंग को देख लेते हैं। राधा कॉमिक्स में शीघ्र आ रहा है वत्सला कौशिक का शक्तिपुत्र सीरीज की काला तूफान। अंतरिक्ष से आया एक अजूबा और फू और फिर क्या हुआ जानने के लिए पढ़ें इस कॉमिक्स को। राधा कॉमिक्स में वत्सला कौशिक का काला तूफान शक्तिपुत्र शक्तिपुत्र सीरीज की प्रतीक्षा करें। और यहाँ राधा कॉमिक्स के कुछ कॉमिक्सें हैं जिसमें महाकाल और ब्लैक शार्क, खूनी प्रोफेसर, अनोखा म्यूजियम, Bauna jasoos और robino का चक्रव्यूह, खूनी साजिश, लूट गया लुटेरा जैसी कॉमिक्सें यहाँ पर इस सेट में है।